तो पहले इनकी फ़ोटो देखो आप, मैं इनकी फ़ोटो दिखाता हूँ आपको। ये आपको इंडिया के लग रहे हैं, सही सही बताना कमेंट करके मेरी वीडियो।
गाइस आपका स्वागत है peepoye में, मैं हूं आकाश। गाइस आज बात करेंगे हम एक ऐसे मुद्दे की जो कई लोगों ने सोशल मीडिया पे मेरे साथ शेयर किया है, कभी Instagram या कभी यूट्यूब के कमेंट्स के जरिए, and I am so thankful क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, बहुत इंपॉर्टेंट सोशल इशू है। So thank you so much for sharing. इस मुद्दे पे बात करना बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए भी है because हमारे देश में सदियों से कुछ जातियों को, कुछ लोगों को racist स्लर्स के द्वारा एम्बेरस किया जाता है, बुली किया जाता है, हरास किया जाता है, और ये रुकना चाहिए। It's time हम लोग as a community, as a nation इस चीज़ को समझ सकें। तो इस वीडियो को शेयर जरूर करिएगा जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये समझ सकें, इस बात को समझ सकें कि ये कितनी बड़ी प्रॉब्लम है जिसने हमारे देश को जकड़ के रखा है इतने सदियों से। क्योंकि जहां से मैं देख रहा हूं ये प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा इग्नोरेंस की है। बात करेंगे आज paras singh की। paras singh जो पंजाब से हैं, एक गेमर हैं, जिन्होंने एक racist slur use किया Arunachal Pradesh के एमएलए के लिए।
एक तो पहले इनकी फ़ोटो देखो आप, मैं इनकी फ़ोटो दिखाता हूँ आपको। ये आपको इंडिया के लग रहे हैं, सही सही बताना कमेंट करके। मेरी वीडियो जितने भी बंदे देख रहे हैं आप मेरे को बताना, ये मुझे, मुझे तो नहीं लग रहा कि भाई ये इंडिया के हैं।
Arunachal Pradesh के लोगों के लिए रेसिस्ट कमेंट्स किए, उनको डिस्क्रिमिनेट किया, उनको ये बोला कि वो भारतीय नहीं है। बहुत तुच्छ सोच और बहुत तुच्छ मानसिकता का प्रदर्शन किया जो बस पारस ही नहीं कई लोगों की है। और वो इसलिए नहीं है because वो किसी को ह्यूमिलेट करना चाहते हैं, वो इसलिए है क्योंकि मुझे लगता है जो रूट कॉज है ना इस चीज़ का, वो हमारे एजुकेशन सिस्टम में छुपा हुआ है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि मुद्दा क्या है, हुआ क्या एग्जैक्टली। तो गाइस, जैसा आपको पता है, ministry of electronics and IT ने लास्ट ईयर पबजी को बैन कर दिया था, बहुत सारी और ऐप्स को बैन किया था। और आपको जैसा पता ही होगा कि जो पबजी है वो एक नए अवतार में आ रही है, Battlegrounds Mobile India। तो ninong ering ने बस इतना किया कि उन्होंने एक लेटर लिखा, वो भी बहुत पोलाइटली प्राइम मिनिस्टर को। उन्होंने बड़े बड़े इंपॉर्टेंट मुद्दे उठाए गए और गाइस उनको पूरा हक है इस मुद्दे को उठाने का, specially when he comes from north eastern India, because north east India एक ऐसा रीजन है जहाँ सबसे कम क्राइम रेट होता है गाइस, सबसे कम रेप केसेस। और ये इसलिए है क्योंकि वो अपने सिविलियंस की, अपने सिटीजन्स की केयर करते हैं, जो भी क्राइम्स हैं उनको कम से कम रखने की कोशिश करते हैं। इसलिए ही ये जो डेटा है वो बता रहा है कि कैसे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन और जितने भी स्टेट्स आते हैं नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में, उन सब में क्राइम रेट कितना कम है, इनफैक्ट लोएस्ट है। तो उनका इन मुद्दों को हाईलाइट करना बिल्कुल बनता है। तो उन्होंने क्या मुद्दे हाईलाइट किए? उन्होंने बताया कि कैसे जो टेंसेंट है उसका भी, भी चौदह से पंद्रह परसेंट स्टेक है क्राफ्टन में। उन्होंने मुद्दे हाईलाइट किए नेशनल सिक्योरिटी के, उन्होंने मुद्दे हाईलाइट किए साइबर सिक्योरिटी के, और कैसे there could be potential risk. और बिल्कुल होना चाहिए गाइस, जितना हम लोग एक्साइटेड हैं बैटलग्राउंड्स मोबाइल लेने के लिए। इनफैक्ट मैंने भी एक पोस्ट किया था कि भाई मैं गेमिंग चैनल शुरू करना चाहता हूँ, बट इसका मतलब ये नहीं है, because guys it's very very important कि हम अंधभक्त ना हो किसी भी चीज़ को लेकर। हम हर चीज़ को ना एक टू साइडेड पर्सपेक्टिव से देखें, because life is binary. अगर हेड्स है तो टेल्स है, लेफ्ट है तो राइट है, पॉजिटिव है तो नेगेटिव है। कितनी भी बड़ी बड़ी पॉलिसीज, कोई भी आप चीज़ों के बारे में स्ट्रेटेजाइज करते हैं, प्लानिंग करते हैं, आप हमेशा ये देखते हैं कि भाई क्या रिस्क है। All would have heard about SWOT, strengths, weaknesses, opportunities and threats. तो he was talking about threats, तो उसमें गलत क्या है? In fact it's very important. But paras singh मेरे ख्याल से, अ, जिनकी एज ज़्यादा नहीं है, जो मुझे लग रहा है, I think he, he is a kid, he may be a teenager, और उन्नीस बीस साल से ज़्यादा मुझे उनकी एज लग नहीं रही। उन्होंने, अ, इन, इन मुद्दों के बारे में बात करी। पहले तो उनको उन्होंने लेटर के बारे में बात करी, because obviously his subscribers would have asked him to react, और उसने रिएक्ट करते करते बचपने में बड़ी गलतियां कर दी। अब गलतियां क्या है, उनसे पहली गलती ये थी, भाई साहब ने ninong ering का चेहरा दिखा के बोला कि भाई ये इंडियन नहीं लगता।
रहे हैं आप, मेरे को बताना ये मुझे, मुझे तो नहीं लग रहा कि भाई ये इंडिया के हैं। बाकी उसके बाद इनकी बैनर वाली फ़ोटो भी देख लेते हैं हम, इसमें भी मुझे एक भी इंडियन नहीं लग रहा।
फिर उन्होंने बोला उनका नाम पढ़ के कि भाई ये नाम भी इंडियन नहीं है।
इनका नाम पढ़ो भाई, मुझे तो ये इंडियन नेम लग ही नहीं रहा। ये
फिर उन्होंने बोला कि भाई Arunachal Pradesh तो साइड में है।
Arunachal Pradesh को मैप में सर्च करते हैं, ये हमारा इंडिया है, ठीक है, बहुत बड़ा इंडिया है हमारा, जैसा कि आप सभी को पता ही है। और यहाँ पर मुझे Arunachal Pradesh दिख क्यों नहीं रहा है भाई, कहाँ गया, किधर को गया? अरे यार ये तो चाइना की साइड में है। ओ हो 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 हो, ये रहा कोने में Arunachal Pradesh. इसके ऊपर भी चाइनीज सिटीज़ हैं, साइड में भी चाइनीज, मतलब ये चाइना वालों का ही है एक तरह से, उन्हीं के साथ ही है, हल्का फुल्का टच होता है।
तो ये बहुत ही तुच्छ मानसिकता है गाइस। बट इसमें मैं जहां तक समझता हूं, मैं ये समझता हूं कि जो भी paras singh की अपब्रिंगिंग रही होगी या उसकी जो कंपनी रही होगी, जो उसका एजुकेशन रहा होगा, I believe the problem is there. और ये हमारे एजुकेशन सिस्टम का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है। मैं बिल्कुल भी पारस को यहाँ प्रोटेक्ट नहीं कर रहा। पारस ने जो किया बहुत ही घटिया स्तर की बात करी, पर मैं जो मुझे लग रहा है कि ये, ये प्रॉब्लम पता क्या है, हम लोग समझते नहीं कि हम बोल क्या रहे हैं। He doesn't know that it is actually punishable by law. In fact, uh, paras singh को छोड़ो यार, अभी युविका चौधरी ने कमेंट किया है, she, she used the word भंगी।
ये देखिए, हमेशा व्लॉग जब भी मैं बनाती हूँ, मैं क्यों हमेशा भंगियों की तरह खड़ी हो जाती हूँ आके। मुझे इतना टाइम मिलता ही नहीं है कि मैं अपने आप को ढंग से दिखा सकूं। I am looking so bad and he is not giving me time to make vlog.
उससे पहले मुनमुन ने किया था, उससे पहले सोनाक्षी सिन्हा ने किया था। हम लोग ये क्यों करते हैं? ऐसा नहीं कि they were, uh, trying to hurt intentionally और deliberately they were trying to hurt Valmiki community, पर वो भंगी जब वर्ड यूज कर रही है तो उसको ये नहीं समझ में आ रहा कि it is actually an insult to the whole community. और ये हम करते आ रहे हैं because हमें बड़ा कैजुअली हमने देखा है फैमिलीज में, अपने रिलेटिव्स में, अपने फ्रेंड सर्कल में, और हमारी एजुकेशन सिस्टम में ये बच्चों को सिखाया नहीं जाता, ये समझाया नहीं जाता। और यहाँ मुझे लगता है बहुत इंपॉर्टेंट है गवर्नमेंट रिफॉर्म की, एजुकेशन रिफॉर्म की at a national scale, because guys इसका इंपैक्ट बहुत बहुत ज़्यादा गहरा है। आप ये सोचो कि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के जो लोग हैं वो कितना ज़्यादा एम्बेरस फील करते होंगे। एक बच्चा, आप ये छोड़ो, एडल्ट्स की बात छोड़िए, but imagine about a kid जो कि अपने स्कूल में बुली होता होगा। जो भी वो लोग यहाँ रहते हैं, नॉर्थ में रहते हैं या साउथ में रहते हैं या महाराष्ट्र में रहते हैं, कितना ज़्यादा ये लोग बुली होते हैं। कितने केसेस हमने देखे हैं जब इनके साथ हरासमेंट होती है, बुलिंग होती है, क्या बीतती होगी उन पे, स्पेशली बच्चों पे, टीनेजर्स पे, जो जिनका माइंड प्रोग्रेस कर रहा है। तो, तो आई, I am hundred percent sure बिल्कुल ठीक है पारस को अरेस्ट करना, बट मुझे लगता है कि जैसे मैंने देखा उनकी अपॉलोजी वीडियो, उनकी मदर का अपॉलोजी वीडियो।
मेरे लिए वही है, उसके लिए मैं हूँ। बस मैं आप सबसे यही विनती करना चाहती हूँ कि मेरा बेटा से जो भी गलती हुआ है उसे माफ़ कर दीजिए।
आगे से ऐसा गलती कभी नहीं होगा। जो भी वीडियो डालेगा सोच समझ के डालेगा, बच्चा है वो ना समझ है, उनसे गलती हो गया है।
मेरे ख्याल से एक सेकंड चांस बनता है, पर at the same point of time we should learn from it as a community. और इसलिए ही मैं इस वीडियो को करना चाह रहा था, मैं इस पर बात करना चाह रहा था, बिकॉज मुझे लगता है कि अगर मैं इन्फ्लुएंसर हूँ तो मैं इस बात को थोड़ा और डीप जाके ये चीज़ डिस्कस करूँगा अपने प्लेटफॉर्म पे, जिससे और लोगों तक ये बात पहुंचे और हम लोग सब थोड़ा सोचना शुरू करें कि जो हम वर्ड यूज़ करते हैं किसी को उससे इंसल्ट तो नहीं हो रही, कोई उससे हरास तो नहीं हो रहा, कोई उस चीज़ से हर्ट तो नहीं हो रहा। और थोड़ा अपने आप चेक रखना चाहिए गाइस। सोशल मीडिया की एज में, डिजिटल एज में ये नहीं है कि हमारे पास पूरा फ्री लाइसेंस है कुछ भी किसी को कुछ भी बोलने का। थोड़ा सा we need to keep check on our words, specially Arunachal Pradesh, उसके बारे में वो बोल रहा कि लल्लू पंजू है ये तो एमएलए और ये लोग इंडिया के पार्ट नहीं है। यार Arunachal Pradesh पता है कितने लोग भेजता है डिफेंस सर्विसेज में, much much more than the other bigger states, और परसेंटेज वाइज देखा जाए पर लाख पॉपुलेशन में about 45%, which is very very big. तो अपने लोगों को ही मजबूर कर देना कि भाई तुम तो किसी और कंट्री के पार्ट हो, ये सरासर बहुत ही गलत है, very very wrong. I think it's time we guys need to go back to our books, and I think government of India should make it mandatory. कुछ ट्रेनिंग्स करवाओ और एजुकेशन सिस्टम को छोड़ दो जो बेसिक एजुकेशन है, ऑनलाइन ट्रेनिंग मस्ट करो, मैंडेटरी करो, उसमें असेसमेंट मस्ट करो, ऐसी चीज़ों पे स्पेशली। लाइक हम लोग कॉर्पोरेट में ट्रेनिंग्स करते हैं कि भाई क्या चीज़ें एक एम्प्लॉय कर सकता है, क्या एक एम्प्लॉय नहीं कर सकता है, ऐसे ही एक सिटीजन क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता है, इसकी ट्रेनिंग होनी चाहिए। बेसिक एजुकेशन को छोड़ो, गवर्नमेंट को ही मैंडेटरी करना चाहिए ऑनलाइन, और किसी कंपनी को, प्राइवेट कंपनी को दे दो चाहे tender vendor, but I think this should be done. This I think is the solution, there is no other solution. Guys आपको क्या लगता है? जब तक ये प्रॉब्लम सामने आती रहेगी मैं बोलता रहूंगा, क्योंकि जो चेंज है उसको कई बार रेपिटेशन की जरूरत पड़ती है, एनफोर्समेंट की जरूरत पड़ती है। गाइस आपका क्या व्यू है इस पूरे मामले में जरूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से वैल्यू मिली हो तो जरूर लाइक कर देना इस वीडियो को, और ऐसे वीडियो रिएक्शंस आपको लाने हैं तो हमारी कम्युनिटी का पार्ट बनिए, be the peeps and join करिए इस चैनल को, सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबा के अगर ऑल नोटिफिकेशंस को चेक करेंगे तो कभी भी नया वीडियो नहीं मिस करेंगे। मैं ऐसे वीडियोस ऐसे रिएक्शंस लाता रहूंगा इस चैनल पे। आप देख रहे हैं peepoye, मैं हूं आकाश। शब्बा खैर, खुदा हाफिज़, सत श्री अकाल, राम राम, cheers and good bye.